हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रेम शुक्ला, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में अभी जो आप स्क्रीन पर टेक्स्ट देख रहे हैं, इस तरह का क्रिएटिव टेक्स्ट आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं पिक्सल लैब ऐप का यूज़ करके। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी का ट्यूटोरियल बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसको बनाने के लिए हम पिक्सल लैब ऐप का यूज़ करने वाले हैं। अगर आपके फ़ोन में पिक्सल लैब ऐप नहीं है तो आप गूगल प्ले स्टोर से उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में पिक्सल लैब ऐप को ओपन कर लेना है। ऐप को ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। उसके बाद इमेज साइज़ में जाना है और इसकी इमेज साइज़ आपको यहाँ से चेंज करके यूट्यूब थंबनेल कर देना है, या आप और कोई भी साइज़ सेलेक्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। साइज़ को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ ए पर क्लिक करना है। उसके बाद एडिट पर क्लिक करना है और ये जो न्यू टेक्स्ट है इसको आपको पूरा कट करके यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहते हो आपको उसको लिख देना है। तो मैं यहाँ पर क्रिएटिव लिख रहा हूँ, आप अपने हिसाब से कुछ भी यहाँ पर लिख सकते हो। तो लिखने के बाद यहाँ डन पर क्लिक करना है, फिर ओके पर क्लिक कर देना है। अब इतना हो जाने के बाद आपको नीचे की तरफ यहाँ पर टेक्स्ट साइज़ में जाना है और इसकी साइज़ को आपको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है। आप यहाँ से भी इसकी साइज़ को इंक्रीज़ कर सकते हो, या आप यहाँ पर जो कॉर्नर की तरफ ये पॉइंट है इस पर क्लिक करके इसको इस तरह से स्क्रॉल करके छोटा या बड़ा कर सकते हो। तो इतना कर लेने के बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। अब इतना हो जाने के बाद आपको नीचे की तरफ फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ से आपको इसका फ़ॉन्ट चेंज कर लेना है। तो आप अपने हिसाब से कोई भी फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हो। थोड़ा बोल्ड फ़ॉन्ट रहेगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ से एक बोल्ड फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर लिया हूँ। अब फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर लेने के बाद इसकी साइज़ को थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। उसके बाद ऊपर की तरफ रिलेटिव पोजीशन वाले ऑप्शन में जा कर के इसको एकदम बीच में आपको कर देना है। बीच में कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पर कलर वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ से आपको इसका कलर चेंज करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ से ग्रेडियंट सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। तो अभी मैं जो ये पॉइंट से जो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ एरो से, आपको एक बार इस पर क्लिक करना है, फिर कलर वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। तो अब आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। अब यहाँ पर आपको इसका कलर चेंज करना है। तो यहाँ से सबसे पहले हम इसका कलर को चेंज कर लेते हैं। तो जो ब्लैक कलर है आपको उसको सेलेक्ट करना है और ब्लैक से थोड़ा सा आप राइट साइड में लेकर जाएंगे तो ये जो ऊपर नंबर्स दिख रहे हैं आप इन नंबर्स को कॉपी कर सकते हैं। इन्हीं नंबर्स आप भी आपके वाले में भी रहने चाहिए। अब आपको इसी तरह से सेकंड राइट साइड में जो पॉइंटर है उस पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको कलर वाले आइकन पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको कलर इसका एकदम डार्क ब्लैक कर देना है। तो अब ये इस तरह का आपका हो जाएगा ग्रेडियंट। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है। तो अब आपके टेक्स्ट का कलर यही हो जाएगा। फिर आपको यहाँ ऊपर की तरफ टिक पर क्लिक कर देना है।
तो अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ ऊपर की तरफ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा स्पेसिंग का, तो आपको इसमें जाना है और स्पेसिंग को इसके थोड़ा सा हम बढ़ा सकते हैं। आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हो, अपने टेक्स्ट के हिसाब से थोड़ा थोड़ा इसको दूर कर लेते हैं स्पेसिंग में करके। फिर रिलेटिव पोजीशन में जा कर के इसको एकदम बीच में कर लेना है। अब यहाँ नीचे की तरफ जाना है, आपको यहाँ पर स्ट्रोक का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसको अनेबल कर देना है। इसको अनेबल करने के बाद यहाँ से आप जो भी कलर आपको अच्छा लगे, आप कोई भी कलर अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर ये येलो कलर सेलेक्ट किया हूँ। उसके बाद इसका स्ट्रोक विड्थ आपको फाइव कर देना है, फिर आपको टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ शैडो वाले ऑप्शन में जाना है और इसको आपको अनेबल कर देना है। इसको अनेबल करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ से इसकी ओपेसिटी को कम करना है। तो इसकी ओपेसिटी को यहाँ से हम कम करके 77% कर दे रहे हैं। उसके बाद इसका ब्लर रेडियस 12 कर देना है। फिर आपको इसका ऑफसेट एक्स यहाँ से 20 कर देना है और इसका ऑफसेट वाई आपको यहाँ से थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है। तो इसका ऑफसेट वाई यहाँ से हम 14 15 कर दे रहे हैं। उसके बाद टिक पर क्लिक कर देना है। तो अब ये इस तरह का आपका साइडो हो जाएगा। अब आपको एम्बोस वाले ऑप्शन में जाना है और इसको भी आपको अनेबल कर देना है। इसको अनेबल करने के बाद सबसे पहले आपको इसका लाइट एंगल यहाँ से चेंज करना है। तो इसका लाइट एंगल यहाँ से हम चेंज करके 250 डिग्री या 251 डिग्री के आसपास आपको कर देना है। उसके बाद इंटेंसिटी में जाना है और इसकी इंटेंसिटी पूरा फुल और एम्बिएंट लाइट भी पूरा फुल 100 तक कर देना है। इन दोनों को फुल करने के बाद इसका स्पेकुलर हार्डनेस 34 कर देना है और इसका बीवेल आपको एकदम से कम करके 1 कर देना है। तो अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पर थ्री टेक्स्ट में जाना है और इसको भी आपको अनेबल कर देना है। इसको अनेबल करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर जो पर्सपेक्टिव सेलेक्ट था इसको आपको ऑब्लिक सेलेक्ट कर लेना है और इसका डेप्थ आपको यहाँ से इंक्रीज़ कर देना है। तो इसका डेप्थ यहाँ से आपको टू या थ्री आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको डार्कन को इसके एकदम ज़ीरो परसेंट कर देना है। फिर यहाँ से आपको इसका ऑब्लिक एंगल चेंज करना है। तो इसका ऑब्लिक एंगल हम यहाँ से चेंज करके 250 डिग्री के आसपास कर रहे हैं। आप अपने हिसाब से थोड़ा इधर उधर भी कर सकते हो। अब इसके बाद आपको नीचे की तरफ जाना है। यहाँ पर आपको लाइट एंगल का ऑप्शन दिखेगा। इसका लाइट एंगल आपको यहाँ से 251 ही रहने देना है और इसका इंटेंसिटी 100 शैडो ज़ीरो कर देना है। स्पेकुलर हार्डनेस आपको यहाँ से इसका थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देना है। तो इसका स्पेकुलर हार्डनेस हम 60 कर रहे हैं। अब इतना हो जाने के बाद इसका डेप्थ हम 2 ही रखते हैं। उसके बाद आपको टिक पर क्लिक कर देना है। अब इतना हो जाने के बाद आपको इस तरह का ये टेक्स्ट क्रिएट हो जाएगा। अब आपको बैकग्राउंड वाले आइकन पर क्लिक करना है, फिर यहाँ से कलर पर क्लिक करना है और जो ग्रेडियंट आपने टेक्स्ट के कलर के लिए सेलेक्ट किया था उस वो ग्रेडियंट आपको पहले नंबर पे ही दिखेगा।
आपको उसी ग्रेडियंट को बैकग्राउंड के लिए भी सेलेक्ट कर लेना है। तो अब आपको इसको सेव करना है। तो यहाँ सेव वाले आइकन पर क्लिक करके सेव एज इमेज पर क्लिक करना है। डायमेंशंस कस्टम है, इसको आपको अल्ट्रा सेलेक्ट करके सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है। तो ये इमेज आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे आपको ऐसी वीडियोज़ की notifications मिलती रहें। Thanks for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।